हेलो स्टूडेंट्स, अपन ने प्लांट ब्रीडिंग का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर दिया था। आज मैं सेकंड पार्ट स्टार्ट कर रही हूँ। सबसे पहले मैं आपको कह रही हूँ कि आप लोग वीडियो देखने से पहले इसको लाइक और सब्सक्राइब करिए। उसके बाद में मैं कंटिन्यूस आपको पूरे जेट के हिसाब से, CUET के हिसाब से, ट्वेल्थ के हिसाब से इसमें आपकी स्लाइड्स डालती रहूँगी। तो सबसे पहले इसको लाइक और सब्सक्राइब करिए। Thank you. अब देखो, सबसे पहले यहाँ पे मैं स्टार्ट कर रही हूँ जेनेटिक इरोजन। सिंपल सी डेफिनेशन है कि जेनेटिक इरोजन जो है उसमें प्लांट्स और एनिमल की जो स्पीसीज़ हैं जो कंटिन्यूस ब्रीडिंग कर रही हैं सेम जीन से, तो धीरे धीरे उनके कैरेक्टर में लॉस होता है या डिक्रीज होती है। उस प्रोसेस को हम बोलते हैं जेनेटिक इरोजन। तो यहाँ पे जेनेटिक इरोजन से है, उसके बहुत सारे रीज़न भी आपके बुक में भी दिए हुए हैं और यहाँ पे भी मैंने आपको दे रखा है कि सबसे पहले वैरायटी रिप्लेसमेंट, वैरायटी रिप्लेसमेंट मतलब है कि जैसे मान लीजिए आप जो भी नई इम्प्रूव वैरायटीज़ बना रहे हैं, उन वैरायटीज़ से धीरे धीरे जो हमारी लोकल रेस है वो धीरे धीरे क्या हो रही है, कम हो रही हैं। उसके बाद में हमारे पास में लैंड क्लियरिंग, यानी कि अब अगर हमें दूसरे काम के लिए लैंड चाहिए तो धीरे धीरे जो हमारी कल्टीवेटेड लैंड है वो क्या हो रही है, कम हो रही है। फिर एक्स ओवर एक्सप्लॉयटेशन, यहाँ पे हम जितनी भी स्पीसीज़ है उनका ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, जितना हमें यूज़ करना है उससे ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, तो वो भी एक यहाँ पे रीज़न है। उसके बाद में पॉपुलेशन प्रेशर है, यानी कि ये मान के चलो कि हमारे पास में बहुत पॉपुलेशन बढ़ने से जो नेचुरल अपने हैबिटेट हैं वो धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। उसके बाद में एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन है कि जो आप लगातार क्लाइमेट में चेंज हो रहा है वो भी एक रीज़न है। फिर ओवर ग्रेजिंग, ओवर ग्रेजिंग में है कि किस तरीके से जो एनिमल्स हैं वो हमारी अच्छी वैरायटीज़ हैं उनको भी डिक्रीज़ कर रहे हैं। फिर गवर्नमेंटल पॉलिसी, गवर्नमेंटल पॉलिसी है कि जैसे मान लीजिए कि आजकल गवर्नमेंट अलग अलग जगह वापस से जो है बिल्डिंग्स बना रही है, इंडस्ट्री बना रही है, रेलवे, रोड्स, तो वो भी एक रीज़न है। फिर उसके बाद में जो नई टेक्निक हम यूज़ कर रहे हैं एग्रीकल्चर सिस्टम में, तो वो भी कुछ रीजंस हैं जिनके कारण जो है जेनेटिक इरोजन लगातार बढ़ता जा रहा है। अब आपके बुक के अकॉर्डिंग भी है, यहाँ पे मैंने आपको दे रखा है, सबसे पहले डेफिनेशन दे रखी है सिंपल से वर्ड्स में। फिर उसके बाद में आपके इसमें पांच रीज़न दिए हुए हैं। लोकल रेस का रिप्लेसमेंट हो गया, फिर इम्प्रूव टेक्निक इसका रीज़न है, वाइल्ड फॉर्म्स हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं, फिर हम फॉरेस्ट एरिया है उसको ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, जैसे रेलवे है, रोड्स है, जो आपको गवर्नमेंट पॉलिसी में ना बताई, ये सारी चीज़ें हैं। फिर उसके बाद में हम नई नई जब हम बाहर से जो प्लांट्स मिलाते हैं लाते हैं उनके साथ में न्यू वीड्स आ जाती हैं, तो वो वीड्स भी इस चीज़ को ख़त्म कर रही हैं। अब इसके बाद में अपने पास में जो नेक्स्ट है वो है सेंटर ऑफ ओरिजिन। अब सेंटर ऑफ ओरिजिन क्या है, ये सबसे पहली बात तो यहाँ मैंने ये इसलिए दिया है कि आपको वेविलोव, इन्होंने इस पे बहुत ज़्यादा स्टडी की थी और स्टडी करने के बाद में इन्होंने सेवन एरियाज़ हैं उनको सेंटर ऑफ ओरिजिन के लिए डिक्लेयर किया था। तो ये थोड़े से आपकी वैसे जनरल नॉलेज के हिसाब से है। उसके बाद में अपन स्टार्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें हैं। अब देखो इसमें सेंटर ऑफ ओरिजिन कर रहे हैं और अकॉर्डिंग टू वेविलोन, अभी मैंने आपको एक डायग्राम भी बताया था कि किस तरीके से जो है आपको इन्होंने डिस्कवरी करी थी। अब इसमें देखो क्रॉप्स, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है, crops are originated by wild variety. अब देखो सेंटर ऑफ ओरिजिन है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है जो वेविलोव साइंटिस्ट थे उन्होंने दी थी। और crops are originated by wild variety, सबसे पहली बात जितनी भी वाइल्ड वेराइटीज़ हैं उनसे हमारी क्रॉप है वो ओरिजिनेटेड हुई है। और जिस स्पेशल एरिया से या रीजन से इसको लिया गया है वाइल्ड वाइल्ड वेराइटी को, उसी को हम क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ ओरिजिन उस क्रॉप्स के लिए। तो उस तरीके से यहाँ पे अभी मैंने प्रीवियस जो आपको फ़ोटो दिखाई थी कि वेविलोव ने बहुत जो एरिया है उनको देखा था जो कि सेंटर ऑफ ओरिजिन थे। अब इसको हमने टाइप्स में डिवाइड कर दिया है। फर्स्ट है आपका प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन, इसमें जो क्रॉप है उस क्रॉप को जिस वाइल्ड वैरायटी के एरिया से लिया गया है तो वो एरिया उसका प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन होगा। और सेकंड जो हमारा सेंटर ऑफ ओरिजिन है उसमें मान लीजिए कि ओरिजिन हमें नहीं पता है, लेकिन जो भी कल्टीवेटेड फॉर्म्स हैं वो लगातार जिस एरिया से कंटिन्यू ग्रो कर रही हैं उसमें वेरिएशन आ रहा है, तो उस एरिया को हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी सेंटर ऑफ ओरिजिन। उसके बाद में अपने पास में कुछ यहाँ पे दिए गए हैं। अब देखो आ, कुछ अपने पास में आपके दे रखे हैं important primary centre of origin. उसमें सबसे पहले दे रखा है चाइना। चाइना में जितने हैं सोयाबीन, रेडिश, ब्रिंजल, उसके बाद में इंडिया है तो इंडिया में पैडी है, पिजन पी है, फिर उसके बाद में लोबिया, मूंग, शुगर केन ब्लैक, उसके बाद में मिडिल एशिया है, अफ़गानिस्तान, इसमें वीट का है सबसे इम्पोर्टेंट, बस आप उसको ध्यान रखना। फिर एशिया माइनर है, तो इस तरह से मेडिटेरियन सी एबिसिनिया, उसके बाद में मिडिल अमेरिका, मैक्सिको, इसमें इम्पोर्टेंट है आपका मेज़, मेज़ का अक्सर आता है इसमें। फिर साउथ अमेरिका है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपके बुक में सात सेंटर ऑफ ओरिजिन दे रखे हैं और उसमें जो भी मेन कल्टीवेटेड हैं उनको यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है। अब इसके बाद में अपन स्टार्ट करेंगे हाइब्रिडाइजेशन इन प्लांट्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक में से बड़ा क्वेश्चन भी और एमसीक्यू भी काफ़ी आ सकते हैं। तो सबसे पहले देखो हाइब्रिडाइजेशन क्या है, आपको यहाँ पे दो प्लांट दिख रहे हैं, ए और बी। इसको हम, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन है तो ये एक आर्टिफिशियल पॉलिनेशन है जिसमें हम इस कैरेक्टर को बाय ह्यूमन चेंज करेंगे। अब यहाँ पे देखो आप, दो हमन, हमने पेरेंट लिए हैं और हमारे पास में जो एफ वन जनरेशन आई है वो एफ वन जनरेशन हाइब्रिड है और उसमें दोनों जो पेरेंट्स हैं उन दोनों पेरेंट्स के कैरेक्टर आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, हाइब्रिडाइजेशन। अब यहाँ पे मैंने आपको हाइब्रिडाइजेशन है उसकी कुछ डेफिनेशन भी दी हुई है। सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन ये एक प्रोसेस है जिसमें हम हाइब्रिड का प्रोडक्शन करते हैं, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन। और इसके बाद में जो हमारे पास में नया प्लांट बनता है उस प्लांट को हम बोलते हैं हाइब्रिड। और इस हाइब्रिड में आपको दोनों पेरेंट्स जो हैं उन दोनों के कैरेक्टर आपको यहाँ पे मिलेंगे, जो भी हमें डिज़ायर्ड कैरेक्टर लेना है। अब देखो इसके बाद में टाइप्स ऑफ हाइब्रिडाइजेशन है। तो टाइप्स ऑफ हाइब्रिडाइजेशन में सबसे पहले आपका inter varietal hybridization. Inter varietal hybridization है कि जब हम दो सेम स्पीसीज के बीच में हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो उसे हम बोलते हैं इंटर वेराइटल हाइब्रिडाइजेशन। इसमें दूसरा नाम इसको इंट्रा स्पीसीज हाइब्रिडाइजेशन भी कह सकते हैं। और यहाँ पे कुछ मैंने एग्जाम्पल भी आपको दिए हैं, जैसे वीट है, वीट की दो वैरायटीज़ में, राइस की दो वैरायटीज़ में, कैरेट की वैरायटीज़ में, इनके बीच में अगर हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, इंटर वेराइटल हाइब्रिडाइजेशन। अब ये दो तरीके के हैं, इंट्रा स्पेसिफिक और इंटर स्पेसिफिक। सबसे पहले अपने पास में है इंट्रा स्पेसिफिक, तो इसमें हम इंडिविजुअल सेम स्पीसीज को कर रहे हैं और इसके अंदर आपको जैसे मान लीजिए एक एनिमल का दे रखा है बंगाल टाइगर और साइबेरियन टाइगर, इनके बीच में अगर हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, इंट्रा। और जब इंटर है तो इंटर में हम दो डिफरेंट वैरायटी के बीच में करते हैं तो उसे हम बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक। यहाँ पे है कि लॉइन और टाइगर के बीच में अगर हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो उसको हम बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक। फिर उसके बाद में हमारे पास में जो दूसरा है वो है डिस्टेंट हाइब्रिडाइजेशन। यहाँ पे हमारे पास में सेम जीनस या डिफरेंट जेनरा के बीच में हम यहाँ पे इसका हाइब्रिडाइजेशन करते हैं और इसके भी दो तरीके, दो टाइप्स हैं। इंट्राजेनिक, हालांकि ये इतने कोर्स में नहीं है आपके, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा आपका आगे बता रही हूँ। तो एक है इंट्रा और एक है इंटर। अब इंट्रा वाले में अपने पास में crosses made between individual different species, यहाँ पे एग्जाम्पल भी आपको दिया हुआ है, जैसे बिसन और काऊ के बीच में अगर आप हाइब्रिडाइजेशन कर रहे हैं। फिर उसके बाद में दूसरा अपने पास में है इंटर जेनेरिक। तो इंटर जेनेरिक में ये बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रेसिका और रेफेनस। अब ये डिफरेंट जेनेरा हो गए और इसमें फैमिली ज़रूर सेम रहती है, लेकिन जेनेरा हमारा कैसा रहता है, डिफरेंट रहता है। अब ब्रेसिका और रेफस रेफेनस, इसके, इससे जो हमें नई वैरायटी मिली है वो कौन सी है, रेफेनो ब्रेसिका। तो ये यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं। उसके बाद में अब अपन देखते हैं कि इसका प्रोसेस किस तरह से होता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे पास में जो हाइब्रिडाइजेशन है उसमें हम सबसे पहले डिज़ायर्ड प्लांट को सेलेक्ट करते हैं और कौन से प्लांट को हमें इम्प्रूव करना है। तो हम दोनों चीज़ यहाँ पे करेंगे तो पेरेंट्स हमारा एक अच्छा होगा, जैसे एक गुड कैरेक्टर वाला होगा और एक आपका बैड कैरेक्टर वाला होगा। तो हमें बैड कैरेक्टर वाले को गुड में चेंज करना है। तो सबसे पहले हम इसका सिलेक्शन करेंगे, फिर उसके बाद में हम प्रोसेस करेंगे। तो उस प्रोसेस में क्रॉस पॉलिनेशन या आर्टिफिशियल पॉलिनेशन जो हम करवाएंगे। और जो फर्स्ट मेथड है उस मेथड को उसमें अपने पास में आता है सबसे पहले ईमेस्कुलेशन। यहाँ पे मैंने आपको एक डायग्राम दे रखा है कि किस तरीके से जो अब अपने पास में दो हैं यहाँ पे। अब देखो किस तरीके से यहाँ पे हम इसके जो मेल पार्ट है, जो स्टेमन है, उस स्टेमन को रिमूव करते हैं। और ये स्टेमन रिमूव हमें दोनों के करने हैं, गुड वाले के भी और बैड वाले के भी। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि किस स्टेज में करते हैं, जब ये बड स्टेज में होता है। गुड वाले के लिए इसलिए करते हैं क्योंकि उस, उन पोलन ग्रेन्स को हमें यूज़ करना है, और बैड वाले को इसलिए यूज़ करते हैं ताकि वो सेल्फ पॉलिनेशन नहीं कर पाए। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें कि हम रिमूवल ऑफ एंथर कर रहे हैं, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ईमेस्कुलेशन, और ये दोनों प्लांट्स में किया जाता है, ये थोड़ा सा आप ध्यान रखना। उसके बाद में अपने पास में जो सेकंड स्टेप है वो सेकंड स्टेप क्या है, बैगिंग। जब आपने क्रॉस पॉलिनेशन करवा दिया उसको, जो भी हमारे अच्छे गुड कैरेक्टर वाले थे उनको आपने बैड कैरेक्टर की स्टिग्मा पे थ्रो कर दिया, तो उसके बाद में आप उस प्लांट को या उस फ्लावर वाले पोर्शन को क्या कर दोगे, एक बैग से कवर कर दोगे। तो ये जो बैग है, इस बैग को हम बोलते हैं बैगिंग प्रोसेस। इसमें मेन जो इसका ऑब्जेक्ट है कि इसमें दूसरा पॉलिनेशन नहीं हो पाए, दूसरे पोलन ग्रेन्स नहीं आ पाए, ये है। फिर इसमें यहाँ ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो हम बैग लेंगे वो पेपर का बना होना चाहिए, पॉलीथीन पेपर का, बटर पेपर का या ग्लेसिन फाइन क्लोथ का बना होना चाहिए। और ये ऐसा होना चाहिए जो कि जिसमें कि प्लांट या फ्लावर को एरिएशन प्रॉपरली मिलता रहे, बाकी इसमें कोई दूसरे पोलन ग्रेन्स अंदर एंटर नहीं कर पाए। इस तरीके का बैग हमें यहाँ पे यूज़ करना है। उसके बाद में हमारा जो थर्ड स्टेप है वो स्टेप क्या है, टैगिंग। अब टैगिंग क्या है कि जैसे मान लीजिए जब हमने पॉलिनेशन कर लिया तो उसके बाद में हमें जो भी हमने चीज़ें करी हैं उस सबको एक छोटे से टैग पे लगा के यहाँ पे जो भी प्लांट है उसके अंदर हमें लगा देना चाहिए, ताकि हमें पता रहे कि भाई किस तरह से ये पहले से हो चुका है। अब इसमें देखो कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि सबसे पहले हमने किसके लिए किया तो हमारा ऑब्जेक्ट होना चाहिए, फिर इसमें इमेस्कुलेशन किस डेट को हुआ, क्रॉसिंग या आर्टिफिशियल क्रॉसिंग कब हुई, फिर उसके बाद में किन किन पेरेंट्स को यहाँ यूज़ किया हुआ है। तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है ये इन्फॉर्मेशन उसके ऊपर में लगी होनी चाहिए। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में जब हमने टैगिंग कर लिया है उसके बाद में फिर हम इसमें आर्टिफिशियल पॉलिनेशन करवाते हैं और पॉलिनेशन करने के बाद में जो भी हमें एफ वन जनरेशन के सीड्स मिलते हैं उन सीड्स को हम जो भी हमें है उसको ग्रो करना है और ग्रो करने के बाद में अगर हमें जो भी डिज़ायर्ड कैरेक्टर मिल जाता है तो हम उसका मल्टीप्लिकेशन करते हैं और मल्टीप्लिकेशन करके उसका डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो ये आज मैं यहाँ तक करा रही हूँ। जो नेक्स्ट आपकी होगी उसमें जो भी अपन मेथड इसमें यूज़ करेंगे हाइब्रिडाइजेशन वाली प्रोसेस में वो सारी जो है जैसे पेडिग्री है, बल्क मेथड है, बैक क्रॉस मेथड है, इन सबको मैं डिटेल में करूँगी। ठीक है, ओके, थैंक यू. अगेन आपको रिमाइंड करा रही हूँ कि इस मेरी जो वीडियो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.